तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. बात शुरू करते हैं गाइस, सबसे पहले हम लोग CM Punk and Dominik Mysterio से। तो इनका जो मैच हुआ मैडिसन स्क्वायर गार्डन के अंदर, वहां पे भाई ऑलरेडी WWE के लिए हाइप काफ़ी ज़्यादा बन चुकी थी एंड वहां पे ऑन ग्राउंड प्रॉफिट तो काफ़ी ज़्यादा हुआ ही, पंद्रह हज़ार से ऊपर लोग, लगभग सोलह हज़ार लोग वहाँ पे प्रेजेंट थे। अब इतना ही नहीं बल्कि गाइस मैं आपको बता दूं कि इस इवेंट के बाद इन्होंने ऑनलाइन भी काफ़ी मैसिव नंबर्स जनरेट करें। हालांकि WWE ने ऑफिशियली अपनी तरफ से सोशल मीडिया पर ये चीज़ें अपलोड नहीं करी है, लेकिन पायरेटेड मान के कह सकते हो आप लोग क्लिप्स वगैरह जिन्होंने भी दिखाई है यूट्यूब पे, कहीं मैं भी तो इसमें नहीं हूँ, इन लोगों को जो है गाइस व्यूज़ जितने हैं ना, अगर वो सब कंबाइन कर दिया जाए चौबीस घंटे के अंदर तो मिलियन व्यूज़ क्रॉस हो जाते हैं। यानी कि WWE के अपलोड किए बिना एक मिलियन व्यूज़ से पार है सोशल मीडिया सिर्फ इस पर्टिकुलर मैच के लिए। अब होप से एक्सपेक्टेशन है कि WWE इस पूरे मैच को अपलोड करेगी यूट्यूब के ऊपर, या नहीं तो टीवी पे एयर करेगी, कुछ तो कुछ करेगी। एमएसजी का इवेंट है इसलिए ऐसा होप किया जा रहा है। हालांकि इसके बाद तीस तारीख को एक और मैच है CM Punk का डोमिनिक के अगेंस्ट ही, तो I don't know कि WWE दोनों एयर करेगी या फिर नहीं, लेकिन रूमर्स है कि मैडिसन स्क्वायर गार्डन वाला मैच मे बी यूट्यूब पे एयर हो सकता है, because वो गार्डन है भाई एमएसजी, तो उसका नाम काफ़ी मैसिव है, तो मे बी WWE उसको यूट्यूब पे एटलीस्ट एयर कर सकती है। अभी के हिसाब से ये एक बिलीव है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है WWE के currently ongoing WWE live events को लेके। तो अभी WWE जो है ना हॉलीडे टूर पे, यानी कि ये जो टाइम होता है हर साल पच्चीस तारीख से लेके एक जनवरी तक का, WWE यहाँ पे जो टूर वगैरह करती है एंड अभी WWE काफ़ी मैसिव Earning कर रही है। माना जा रहा है कि काफ़ी मैसिव प्रॉफिट WWE को होने वाला है इस पूरे टूर से। फाइटफुल का कहना ये, फाइटफुल की अपडेट है, according to sources within WWE this week is set to be one of WWE's more financially successful live events trips ever. Uh, WWE were said it have been pleased with the buzz that the WWE Madison Square Garden live event got. तो फाइटफुल का कहना है कि सोर्सेज का बताना है कि ये जो हफ्ता चल रहा है WWE का, स्पेशली ये जो हॉलीडे टूर चल रहा है, ये WWE के लिए बहुत ही ज़्यादा फाइनेंशियली सक्सेसफुल होने वाला है। मान के चलो हिस्ट्री बुक्स में इसका नाम जा सकता है कि सबसे सक्सेसफुल लाइव इवेंट का ये जो टूर था ये दो हज़ार तेईस वाला था हॉलीडे टूर, ऐसा माना जा रहा है। साथ में बताया जा रहा है कि WWE जो है ना बैक स्टेज काफ़ी खुश है, जो एमएसजी को हाइप मिली, जितना बज़ क्रिएट हुआ उसके अराउंड WWE उससे भी काफ़ी खुश है। तो ओवरऑल बैक स्टेज इन्वायरमेंट भी काफ़ी अच्छा है इन live events and financially जो है काफ़ी प्रॉफिट भी हो रहा है। तो WWE इसको कंसीडर कर रही है अभी के हिसाब से बहुत ही एक massive live event tour and शायद ये WWE का अभी तक का एवर वाला टर्म यूज़ करा जा रहा है सबसे बेस्ट टूर है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Roxanne Perez को लेके। तो Roxanne Perez को आप लोग जानते ही होंगे, एनएक्सटी के अंदर कुछ सबसे टॉप नेम्स में से एक है Roxanne Perez. कोरा जेड हो गई, टिफनी स्ट्रैटन हो गई, ये लोग वहाँ पे विमेंस डिवीजन को रिप्रेजेंट करती हैं। जैसे मेन रोस्टर पे आपको बेकी लिंच, बेली, शार्लेट ये सब एक टाइम पे साशा बैंक्स देखने को मिलती थी, उसी तरीके से Roxanne Perez, कोरा जेड ये लोग टॉप की नेम्स हैं वहाँ पे। अब Roxanne Perez को लेकर बैक टू बैक हमेशा अपडेट आते रहती है कि मेन रोस्टर पे आ सकती हैं। ये सेम होता है टिफनी स्ट्रैटन एंड कोरा जेड के लिए भी। तो उनको लेकर तो अभी कुछ खास क्लैरिफिकेशन नहीं है मेरे पास, लेकिन मैं आपको Roxanne Perez को लेके एक अपडेट बता सकता हूँ। कहा जा रहा है there were talks in management about bringing her to the main roster in the near future, But I can confirm those talks died out in a week or less. As of now she will be repping NXT, huge chances she wins the NXT title also. तो बताया जा रहा है कि पहले इसको लेके बातें थी मैनेजमेंट में कि हाँ Roxanne Perez को कुछ टाइम बाद मेन रोस्टर पे आगे आने वाले टाइम में लेकर आ जाएंगे, लेकिन अभी के हिसाब से ये जो टॉक्स है, ये जो बातें हैं, डिस्कशन है मैनेजमेंट के अंदर, ये बिल्कुल डेड हो गई, यानी कि इसके बारे में डिस्कशंस नहीं हो रही है, कोई बातें नहीं कर रहा है इसके बारे में। एंड अभी के हिसाब से माना ये जा रहा है कि वो जो है NXT को ही रिप्रेजेंट करने वाली हैं, NXT को ही लेकर कुछ टाइम तक चलेंगी एंड मे बी अभी NXT के अंदर वो टाइटल भी जीतने वाली हैं एंड वुमेन्स चैंपियन भी बनेंगी वो। अब मैं श्योर नहीं हूँ कि वुमेन्स चैंपियन पहले बनी है या फिर नहीं, अगर नहीं बनी है तो बन जाएंगी, अगर बनी है तो दोबारा से बनेगी, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। तो अभी के हिसाब से कुछ और टाइम, कुछ और गोल्स बचे हुए हैं Roxanne Perez के लिए NXT के अंदर, उसको वो कंप्लीट करेंगी, अचीव करेंगी, उसके बाद WWE वापस से रिकंसिडर करेगी इनको मेन रोस्टर में लाने के लिए। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है ricochet को लेके। तो ricochet अभी कुछ टाइम से WWE से एब्सेंट है। अभी इनकी एक्सपेक्टेड रिटर्न डेट क्या है वो मैं आपको बता दूं, अपडेट निकल के सामने इनको इनको लेके अभी ट्विटर पे कुछ कर रहे थे एक्टिविटी वगैरह, वो मैं आपको रिमाइंड करा दूंगा वापस से, लेकिन अभी इनको लेके अपडेट क्या है ये आप लोग देख सकते हो कि कहा जा रहा है was told Ricochet is set to be back on the January fifteenth episode of Raw. तो जो पंद्रह जनवरी का एपिसोड होगा मंडे नाइट रॉ का, वहाँ पे ricochet वापस आ जाएंगे कंपनी के अंदर, WWE के अंदर। एंड ये रॉयल रंबल सीजन है तो काफ़ी सारे सुपरस्टार्स अपनी वापसी करेंगे। आप ब्रॉन स्ट्रोमन को भी एक्सपेक्ट कर सकते हो कि वो भी वापस एक्शन के अंदर आ जाएंगे, जो सुपरस्टार्स करेंटली एब्सेंट हैं। मे बी जेड कारगिल भी फाइनली आपको अपीयर होते हुए दिखेंगे। तो जो बहुत सारे सुपरस्टार्स एब्सेंट है इस पीरियड में, सेमस वगैरह, वो सब आपको देखने को मिलेंगे, माना यह जा रहा है रॉयल रंबल से पहले। तो ricochet अभी के हिसाब से पंद्रह जनवरी के लिए रूमर्ड है, वहाँ पे शायद उनकी वापसी हो जाएगी मंडे नाइट रॉ में। एंड ये सब के सब I guess most probably Royal Rumble match के लिए ही आ रहे हैं, इसके अलावा और कोई रीज़न नहीं है। बात करते हैं गाइस अपनी आखिरी स्टोरी के बारे में जो कि है रॉक को लेके। क्या कंफर्म हो चुका है कि रॉक आपको देखने को मिलेंगे Elimination Chamber के अंदर? देखो Elimination Chamber में आने का मतलब ये नहीं कि उससे पहले वो नहीं आ सकते हैं। अगर Elimination Chamber के लिए वो कंफर्म हो जाते हैं तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि शायद उनका रन रॉयल रंबल 2024 से ही स्टार्ट हो जाए। अब इसके बारे में हम लोग ऑलरेडी एक वीडियो के अंदर अंदर डिस्कस कर चुके हैं, तो आपने नहीं देखी तो आप लोग देख सकते हो। अभी के हिसाब से रॉक को लेकर क्या अपडेट है देख लो। The Rock and the WWE have been in talks discussing a possible Elimination Chamber appearance. Source stated both sides agreed to a few terms and Rock will be in Perth. अगर ये न्यूज़ सही है तो बहुत ही मैसिव है। अब मैं इस न्यूज़ सोर्स पे बिल्कुल ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करता मेजर न्यूज़ वगैरह के लिए, इसीलिए मैं इसको ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं बोलूँगा। लेकिन इसका कहना है कि Rock & WWE के बीच में जो है डिस्कशंस चल रही थी एक पॉसिबल Elimination Chamber अपीयरेंस के लिए कि रॉक को वहाँ पे लाया जाए। सोर्सेज का कहना है, इनके सोर्सेज का, कि जो रॉक है एंड WWE है वो दोनों एक अग्रीमेंट पे आ चुके हैं, दोनों ने अग्री कर लिया है कुछ टर्म्स के ऊपर एंड रॉक होंगे Perth में प्रेजेंट, यानी कि ऑस्ट्रेलिया Elimination Chamber के लिए। अब ये न्यूज़ कितनी ट्रस्टेड है कितनी नहीं है वो मैं आपको बिल्कुल गारंटी करके नहीं बता सकता, लेकिन यहाँ पे ये कुछ कहना है। तो अगर ये न्यूज़ सही निकलती है तो बहुत ही मैसिव न्यूज़ है। अगर बूजर कुछ कंफर्म करेगा तो मैं आपको जितना जल्दी हो सके बताऊंगा। मुझे एक होप लग रही है कि रॉक अपीयर होंगे। अब रॉक अपीयर होंगे इसका मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि रॉक वर्सेस रोमन ही हो जाएगा। मुझे अभी भी लगता है कि रोमन वर्सेस कोडी ही होगा। रॉक वर्सेस रोमन का मुझे अभी भी कम चांस लगता है अगर रॉक आ भी जाता है Elimination Chamber में तो, लेकिन फिर भी वक्त बताएगा क्या होता है क्या नहीं। अभी के हिसाब से रॉक को लेकर ये अपडेट है। अच्छा, मुझे ये इसलिए लगता है ना कि रॉक आएंगे तो भी मैच नहीं होगा, क्योंकि रोमन कोडी ऑलमोस्ट कंफर्म होने वाला है एंड शायद डब्ल्यू डब्ल्यू सेकंड मैच भी दे देगी कोडी को एंड शायद यहाँ पे कोडी जीत भी जाए। क्या लगता है मुझे कि Elimination Chamber में रॉक तब अपीयर होंगे जब रोमन रेंस अपनी टाइटल वहाँ पे रिटेन करेंगे। अब चाहे वो फेटल फोर वे मैच हो या फिर Elimination Chamber मैच हो, वहाँ पे रॉक आके रोमन को चैलेंज नहीं करेंगे। वहाँ पे रॉक आके सिर्फ एक प्रीव्यू देंगे कि आने वाले टाइम में वो रोमन को फेस करेंगे, ताकि एक होप बन जाए फैंस के लिए। क्योंकि अगर कोडी से रोमन हार जाएंगे ना, उसके बाद फैंस होपलेस हो जाएंगे कि भाई अब इस कैरेक्टर के साथ होगा क्या। लेकिन अगर इस टाइटल को रोमन से छीनने से पहले डब्ल्यू डब्ल्यू रोमन रॉक का कॉन्फ्रंटेशन करा देगी, तो जब रोमन हारेंगे भी तो भी फैंस के अंदर एक तगड़ी होप होगी कि भाई रोमन रॉक मैच होगा। एंड then उसके अगले साल का रेसलमेनिया यानी 2025 का रेसलमेनिया 41 आपके लिए बिल्कुल वाइड ओपन है। वहाँ पे टाइटल का भी लफड़ा नहीं होगा अगर कोडी जीत जाएंगे ऑलरेडी रेसलमेनिया 40 में टाइटल तो, तो वहाँ पे रोमन वर्सेस रॉक हो सकता है विदाउट टाइटल। एंड ये ट्राइबल चीफ वाली स्टोरी, ब्लड लाइन वाली स्टोरी कोडी के रेसलमेनिया में स्टोरी फिनिश करने के बाद कंटिन्यू हो सकती है। सोलो सिकोआ इसमें अच्छे से इन्वॉल्व हो सकते हैं, Ricochet भी हो सकते हैं। एंड then ये चीज़ धीरे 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 आगे बढ़ के रॉक वर्सेस रोमन की तरफ लीड करेगी। अभी के हिसाब से गाइस यही कुछ है अपडेट्स इस वीडियो के लिए। I hope आपको वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिले तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम में आपको और भी ऐसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़ रूमर अपडेट्स मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप चैनल को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।